तो चलो बच्चे इस वाले प्रॉब्लम को देखो कि यह क्या कहना चाहरा यह बेसिकल यह कहना चाहरे हैं कि consider a planet moving in elliptical orbit around the sun, sun के लाओ elliptical orbit में चल ला है work done on the planet by, जबी भी work done आएगा तो यह जो by word हो जरूर आएगा, by मतलब वो घर वाली by नहीं तो work done by ज़रूर आएगा, ठीक है, कौन work कर रहा, किस पर work कर रहा है, यह जानना जरूर यह, तो work कौन करता, force करता, तो gravitational force किस पर काम कर रहा है, particle पर, particle कौन चक्कर लगा रहा है, sun, consider a planet moving in elliptical orbit around the sun, मतलब sun के round जो planet है, उस पर gravitational force कितना और करेगा, तो यहाँ पर orbit दिखाये गया है, तो यह अपना sun है, और यह अर्थ है, तो sun और अर्थ के case में अगर देखोगे, अर्थ मतलब एक कोई भी planet, यहाँ करें, एनी भी कोई भी planet हो, ऐसा नहीं की अर्थ हो, तो उस पर sun का work done, मतलब gravitational force का work done, zero in small part of the orbit, small part of the orbit zero होगा, या zero in some part of the orbit, कुछ part में zero होगा, small part मतलब छोटे से हिस्से में work done zero होगा, क्या, ऐसा बिल्कुल नहीं है, देखो, work done zero का होगा, work done क्या होता, तो work done is equal to force multiplied by displacement का dot product होता है, अब जो force और dot का displacement होता है, fd cos 90, तो work done zero होने के लिए, या तो cos की value 90 हो, या तो theta 90 हो, तो work done zero हो जाएगा, या तुम देखोगे, displacement ही zero हो, और force भी zero हो, तभी work done जाएगे zero होगा, तो work done zero होगा, जब theta 90 होगा, theta किसके किसके बीच का angle है, force और velocity और displacement के बीच का angle है, तो तुम यहाँ देखोगे, तो जब planet यहाँ पर है, चलो मानलो ऐसे घूम रहा है, anti-clockwise, तो ये anti-clockwise rotation है, तो इस point पर जो tangential velocity है, वो ऐसे है, ठीक है, तो velocity, इस वक्त velocity इधर है, तो displacement की direction इधर है, और gravitational force attractive होता है, वो इधर लगेगा, तो gravitational force यह angle theta कितना गया, भाई, 90, तो जब planet A पर है, तो work done, जो है, work done by the gravitational force क्या है, भाई, zero है, ठीक है, same story कहां है, भाई, तो same story हम लोगे लिए B पर है, B पर देखो, तो अगर तुम B पर देखोगे, प्यारे वेचों यहां पर, तो B वाले part पर देखो, B वाले part पर gravitational force तो center की तरफ लगेगा, तो यह रहा, force center की तरफ गया, तो अगर force center की तरफ जा रहा है, और यहां से तुम देखोगे, velocity जो है, वो इधर जा रही है, और displacement भी इधर ही होगा, तो यह angle again 90 degree आ गया, तो जो B point है, इस पर भी जब planet है, तभी वी work done क्या है, 0 है, तो कुछ part, मलब A और B पर तो 0 होगा, बाकि किसी और part पर देखो, जैसे यहां पर है planet, तो यहां पर है, तो यहां पर तो gravitational force तो इधर आ जाएगा भाई, तो यह आपना gravitational force, लेकिन जो linear velocity है, वो इस वक्त planet की इधर आ जाएगी, तो इस वक्त जो है displacement इधर होगा, और यह angle कुछ होगा, 90 नहीं है, तो यहां पर work done is not equal to 0, इसी तरह से कोई और point अगर देखोगे, इस point पर देखोगे, तो इस point पर velocity इधर होगी, और gravitational force attraction होता है, फजी इधर आएगा, यह कुछ finite angle बनेगा, 120 मानलो, ऐसा कुछ लाइग दी, something, मुझे पता नहीं कितना बनेगा, तो यहां पर भी work done is not equal to 0, तो कुछ point पर work done 0 होगा, कुछ पर work done नहीं होगा, तो देखो कौन सा option इसमें से बनता है, in small part of the orbit is 0, small part में नहीं होगा, is a 0 in some part of the orbit, यह ज़्यादा सही है, मतलब B option ज़्यादा सही है, 0 in one complete revolution, अरे जब one complete revolution करेगा, तो 0 हो गई होगा, one complete revolution में displacement कितना हो जाएगा, 0, भाई जहां से चला था, वहां आगया देखो, अगर जहां से चला था, कोई भी particle, एपॉइंट से चला था, और घूंग के एपर आएट है, तो displacement कितना आगया, 0, तो work done कितना आगया, 0, मतलब B और C सही है, और यह D क्या करता है, 0 in no part of the, यह तो बिल्कुल गलत बाट है, तो that's why इसका solution B और C इसका solution बन जाता है,